कभी कभी हमारे पास सब होते हुए भी हमें पता नहीं चलता है। देखना चाहते हैं lesson in the life from a less beggar ये वाली स्टोरी हम देखेंगे, लेकिन उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मीना नाम की एक बहुत अच्छी फ्रेंड मेरी हुआ करती थी, जो एक एलआईसी ऑफिस में काम किया करती थी। अच्छे से उसे तनख्वाह मिलती थी और फिर हम दोनों अच्छे फ्रेंड भी थे। तो एक स्ट्रेंज बात उसकी थी कि वो कभी भी खुश नहीं रहती थी। हमेशा उसके चेहरे पे कुछ ना कुछ उदासी सी रहती थी। हर चीज़ के लिए उसके पास कोई ना कोई रीज़न रहता था। जब मैं उससे मिली थी तो फिर धीरे धीरे मुझे उसका जो दुख है, दर्द है, वो समझ में आने लगा था। लोग भी उससे ना थोड़ा रह मतलब दूर रह के बात करते थे। कोई उसे मिलना नहीं चाहता था, कोई उसे बात नहीं करना चाहता था। कभी वो किसी चीज़ को पॉजिटिव लेती ही नहीं थी और इसी के कारण सब उसके साथ ऐसे बिहेव करते थे क्योंकि वो हमेशा निगेटिव बोलती थी और पता नहीं ऐसे क्यों बिहेव करती थी। तो अगर कभी मैंने ऐसे एक दिन बोल दिया कि राजेश देखो स्कूल में फ़र्स्ट आने वाला बच्चा है तो वो बोलती थी क्यों ना आएगा? अरे उसके पापा जो खुद स्कूल के टीचर भाई बच्चे की पढ़ाई लेंगे और वो फ़र्स्ट आना बनता ही बनता है, उसकी अचीवमेंट उसका नहीं है, उसके पापा उसके टीचर है इसीलिए ऐसे है। तो हर चीज़ में वो नुक्स ना कुछ ना कुछ वो ढूंढ ही लेती थी कि ऐसे होने का कारण ये है, वो है। अब मैंने एक दिन ऐसे ही बोल दिया कि वो श्वेता जो है ये बहुत ब्यूटीफुल गर्ल है है कि नहीं? तो वो तुरंत उसके ऊपर भी रिएक्ट करना शुरू कर दिया। वो बोलती देखो श्वेता जिस एज में है, इतनी जवान है तो बिल्कुल क्यों ना लगेगी, जब वो हमारे एज की बन जाएगी ना तब वो तुम्हें कभी ब्यूटीफुल नहीं लगेगी। अब जो लग रही ना उससे भी वो उतनी ही गहरी आपको बदसूरत नज़र आ जाएगी। हर चीज़ में। एक दिन मैंने बोला चलो भाई बहुत अच्छा दिन है, हम वॉक पे चले जाते हैं। तब उसने मेरी तरफ देखा और बोला नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, देखती नहीं हो सूरज देवता कितने गर्म हो रहे हो और ऐसे में मैं थक जाऊँगी और तुमने कि, तुमको किसने बताया वॉकिंग गुड है हमारे हेल्थ के लिए, ऐसे कुछ भी नहीं है, प्रूफ दिखाओ, ऐसे कोई पे नहीं लिखा है। अरे ऐसे क्यों ना हो। मीना जो है ना ये बैंगलोर में अकेली रहती थी और उसके पापा दिल्ली, पापा मम्मी दिल्ली में रहते थे। इसी के कारण वो एक अलोन सी ज़िंदगी बर, अ, मतलब रहती थी और घर में भी ना वो अकेली ही थी, उसे कोई दूसरा मतलब भाई बहन नहीं था। तो हर बार उसके दिमाग में एक ही है, कोई ना कोई रीज़न बताती हर चीज़ के लिए और उसके कारण उसकी ज़िंदगी में सब होते हुए भी कुछ नहीं था। ना ही उससे कोई बात करना चाहता था, ना ही उसे घर में कोई जाता था। बाद में क्या हुआ कि मीना मीना जो है ना वो बॉम्बे में ट्रांसफ़र हो गई थी और फिर हम दोनों एक दूसरे से जुदा हो गए थे।
तो बहुत दिनों के बाद एक टाइम ऐसा आ गया कि मैं मैं जो हूँ मुझे बॉम्बे में जाना पड़ा और बॉम्बे का जो फ्लोरा फाउंटेन है वहाँ पे मैं रुक गई। मेरे पास अम्ब्रेला नहीं थी और मैं भीगना नहीं चाहती थी और बुरी तरीके से बारिश हो रही थी। तो बारिश रुकने तक एटलीस्ट मुझे रुकना पड़ेगा और वहाँ के जो डिपार्टमेंट स्टोर है वहाँ पे आके मैं रुक गई और वेट करने लगी रेन रुक जाने का। तभी मैंने देखा कि मीना जो है, मीना भी वो वहाँ पे आके, वहाँ पे आके वो रुक गई थी। उसने मुझे देखा नहीं शायद से, लेकिन मैंने उसे देखा था, पर मैं अवॉइड करना चाहती थी उससे, क्योंकि मुझे ना उससे वो गहरी बहुत कंप्लेंट वाली बातें बिल्कुल नहीं सुनना था और अपना अच्छा खासा दिन भी ख़राब बिल्कुल नहीं करना चाहती थी। तभी वो खुद ही मेरे तरफ आई, उसने मेरे हाथ को पकड़ा और फिर बोली, ओ my God, कितने दिनों के बाद हम मिल रहे हैं, हम बहुत अच्छे फ्रेंड है, पुराने फ्रेंड है, तो क्यों ना आप मेरे घर में आ जाओ, चलो ना। तब वो मुझे बार बार बुलाने लगी और तुम यहाँ कैसे, कहाँ हो? तब मैंने उन्हें उसे बताया कि भाई मैं बॉम्बे में ऑफिशियल वर्क से आई हूँ, थोड़ा काम है इसलिए आज की रात मेरे यहाँ रुक जाओ, बहुत ढेर सारी बातें करेंगे। उसने मुझे बोला, तुम्हें पता है पुरानी वाइन, पुराने फ्रेंड और पुरानी मेमोरीज ये बहुत प्रेसियस होती है और ये रेयरली ज़िंदगी में मिलती है। मुझे ना उसकी बात को सुन के बिलीव ही नहीं हो रहा था, ये वही पुरानी मीना है जिससे कोई बात नहीं करना चाहता था। मैंने अपने आप को पिंच लिया, ये ड्रीम तो नहीं है। अरे नहीं था, वो मेरे पास रियल वाली मीना खड़ी थी और जिसे मैं देख रही थी वो स्माइल भी कर रही थी। ओ my God, मैंने उसे पहले कभी हँसते हुए नहीं देखा और वो इतनी हैप्पी लग रही थी। पहले वाली तो बोरिंग सी तीन साल पहले जो मैंने बैंगलोर में देखी थी। ओ my God, तो वो कभी स्माइल ही नहीं करती थी। और आपको पता है उसके हेयर्स जो है अब थोड़े से ग्रेइश कलर के लग रहे थे, जो पहले जो पहले हुआ करती थी वो भले ही अब नहीं है। उसके चेहरे पे थोड़ी सी रिंकल्स आ गई थी, थोड़ा सा भी मतलब उसका चेहरा जो है वो एज के कारण थोड़ा, लेकिन फिर भी वो अट्रैक्टिव लग रही थी पहले के मुकाबले में जब वो बिल्कुल नहीं हंसा करती थी। और फिर मैंने देखा और वो बोली, नहीं मीना, मैं तुम्हारे साथ आज रात नहीं रुक सकती हूँ, तुम्हें पता है मैं यहाँ ऑफिशियल मीटिंग से आई हूँ, मेरा डिनर अटेंड करना है। तुम एक काम करो, तुम तुम्हारा कार्ड मुझे दे दो, हम एक दूसरे के टच में रहेंगे, हम एक दूसरे को फ़ोन करेंगे और मैं प्रॉमिस करती हूँ बाद में मैं जब भी आऊँगी तुम्हें मिलूँगी। तो मीना जो है वो मीना थोड़ी डिसअपॉइंट सी हो गई और फिर बोली, कोई बात नहीं है, चलो एटलीस्ट मेरे साथ तुम चाय तो पी सकती हो ना। अब वो ज़बरदस्ती करने लगी थी। ओ मीना, देख नहीं सकती वो बाहर बारिश हो रही है, हम भीग जाएँगे। तो वो बोली तो क्या होता है, मैं यहाँ से अम्ब्रेला ले हम ले लेते हैं और ग्रैंड होटल ये पास में है, वहाँ से चले जाएँगे। उसने बोला। तब मैंने बोला, देखो टैक्सी नहीं मिलेगी ये बारिश में और हम भीग भी तो जाएँगे। तो वो बोली, क्या होता है, टैक्सी नहीं मिलेगी तो नहीं मिलेगी, हम पैदल चले जाएँगे, वॉक में क्या है। मुझे तो बिलीव ही नहीं हो रहा था ये वही मीना है जो कई दिनों तो जाती थी। ओ my God. और हम चलते चलते सच में हम कैसे भी भीगते हुए वहाँ पे पहुँच गए ग्रैंड होटल में। ग्रैंड होटल में पहुँचने के बाद हम बुरी तरीके से भीग चुके थे, फिर भी एक दूसरे से बात करना ज़रूरी था। फिर मैंने बोला उसे कि बहुत चेंजेस तुम में आ गए हैं, ये चेंजेस तुम्हें लाने वाला कौन है? कोई तो होगा, कौन सा प्रिंसेस है जो इसमें ये वाले चेंजेस ला चुका है। हम थोड़ी देर के लिए, मतलब मैं एक बहुत क्यूरियस थी उसकी ये चेंजिंग लाइफ के बारे में पूछने के लिए, और मैंने उसे पूछ ही लिया एंड में कि ऐसा कौन सा प्रिंस चार्मिंग तुम्हें मिल गया है जिसने तुम में इतनी सारी चेंजेस ला दी। वो मेरी तरफ देख के बोली, भाई कोई प्रिंस चार्म नहीं है, वो तो भिखारी था जिसने मेरी ज़िंदगी में ये रौनक ला दी है। अब मेरे मन में बहुत बड़ा क्वेश्चन आ गया। वो तो हंस के बता दी, लेकिन भिखारी इसकी ज़िंदगी में? तो वो बताना शुरू कर दी कि देखो आ, ऐसी बात हो गई थी कि मैं जहाँ रहती थी वहाँ पे मेरे बिल्कुल घर के सीधा पोर्च वो रोड का एरिया है, वहाँ की बात मैं बता देती हूँ तुमको कि एक भिखारी अपनी पाँच साल की पोती के साथ वहाँ पे बैठा करता था। और मैं मैं कोई बात नहीं करती थी, वो तो बूढ़ा सा था, और मैं जो भी घर का बचा कुचा मेरा खाना बच जाता था वो मैं उसे दे देती थी बिना बोले, और वो भी बिना बोले मुझसे ले लेता था। हमने कभी एक दूसरे से कोई बात नहीं की थी और इसीलिए शायद से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं था। एक दिन बारिश आ रही थी, मानसून के दिन थे और बारिश आ रही थी, और मैं ना वो बारिश को के ऊपर गुस्सा थी कि न जाने क्यों आ जाती है। एक्चुअली ना ही मैं, मुझे कहीं बाहर जाना था, मुझे ना ही भीगने का, मतलब कुछ भी नहीं था, फिर भी मैं कर्ज कर रही थी, मैं उसे बुरा कह रही थी। और मैंने देखा कि आज मैंने वो beggar को कुछ खाने के लिए भी, मैं दिन भर घर में ही थी तो मैंने कुछ खाने के लिए भी नहीं दिया था उसे। तभी मुझे लगा था कि वो भूख, उनको भूख लगी होगी, और श्योरली भूख तो लगी थी यार उनको। लेकिन जब मैंने खिड़की से झाँक के देखा वो क्या कर रहे हैं, मुझे बड़ा सरप्राइजिंग नज़ारा देखने को मिल गया कि वो दोनों, वो भिखारी और उसकी वो जो डॉटर थी चार पाँच साल की, वो रास्ते के बीच में जाके, बिल्कुल ट्रैफिक नहीं थी ना, बारिश के कारण ट्रैफिक नहीं थी, तो वहाँ पे जाके वो हंस रहे थे, क्लैपिंग कर रहे थे, वो चिल्ला रहे थे और बारिश का लुत्फ़ ले रहे थे। आ बाप रे, बारिश में भीग रहे थे, वो भी भीग एकदम भूखा पेट। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि कोई भूखा होने के बावजूद ऐसे कर सकता है, इतना हैप्पी हो सकता है। और तभी मुझे लगा कि मेरी ज़िंदगी में सब है लेकिन हैप्पीनेस नहीं है, उनकी ज़िंदगी में कुछ भी नहीं है लेकिन हैप्पीनेस है। मेरे पास सब होते हुए भी मुझे उसकी कोई खुशी नहीं है, उनके पास कुछ भी नहीं है फिर भी इतनी खुशी है। फिर मैंने वो लिस्ट बनाना शुरू कर दिया कि जिसे मुझे लगता है कि ये मेरे पास है और जो नहीं है उसकी भी लिस्ट मैंने बनाना शुरू कर दिया। और फिर मैंने अपने आप को बहुत ही बहुत ही भद्दा पाया। मुझे अपनी खुद की ज़िंदगी के ऊपर शर्म आने लगी कि मैं कैसी ज़िंदगी जी रही हूँ जो होते हुए भी उसका मज़ा नहीं उठा सकती हूँ। जो देखो वो भिखारी, उसके पास कुछ भी नहीं है, फिर भी वो अपनी ज़िंदगी पूरी तरीके से जी रहा है। और लिस्ट बनाते समय मुझे रियलाइज़ हो रहा था कि किसी को, इंसान को ज़िंदा रहने के लिए जो जो चीज़ें होना चाहिए, खाना पीना, कपड़े, बर्तन, सारी चीज़ें मैं जो इमेजिन कर सकती थी मेरे पास थी, लेकिन उसमें क्या था तो उसमें हैप्पीनेस था। और मेरे एटीट्यूड के कारण लोग मुझसे बात नहीं कर रहे थे, ये मुझे तभी समझ में आया और वो मेरा रोल मॉडल बन गया। और ये सारी चेंजेस मुझमें लाने वाला दूसरा कोई नहीं, वो भिखारी है। उसके बाद में फिर तुमने उसे आ, कितना टाइम लगा तुम्हें ये चेंजेस लाने में, मैंने उसे पूछा। तो मीना बता बताने लगी, देखो चेंजेस लाना, सोचना और उसमें करना, इसमें बहुत फ़र्क होता है। दो साल लग गए मुझे अपने आप में ये सारे चेंजेस लाने में। इतनी निगेटिव थी, पॉजिटिव बातें कभी नहीं करनी थी, ओल्ड हैबिट को भुला देना और न्यू वाली अच्छी चीज़ें अपने अंदर डाल लेना, ये सारी चीज़ें मैंने करना शुरू कर दिया था। अब मुझे कुछ भी नहीं लगता है, मुझे बहुत बड़ी बीमारी हो जाती है फिर भी मुझे कुछ नहीं लगता। मैं हैप्पी हूँ, अपनी जितनी बच्ची कुछ ज़िंदगी है उसमें मैं खुश हूँ। भली छोटी है लेकिन मेरी कोई भी सिचुएशन है तो मेरे साथ मेरे आदमी, मेरे इंसान, मेरे फ्रेंड्स, मेरे रिश्तेदार भले हो ना हो, लेकिन मुझे ये रहेगा कि मेरे अंदर जो खुशी है वो रहेगी।
तो मैंने उसे पूछ ही लिया, भाई जो गुरु ने तुम्हें इतना बड़ा अच्छा रास्ता दिखा देना बनती है। तो वो बोली कि देखो मैं गुरुदक्षिणा लेने देने के लिए गई थी, लेकिन वो बंदा तब तक मर चुका था। लेकिन मैंने एक काम किया, उसकी जो पाँच साल की पोती थी जो रोड पे लावारिस थी, मैंने उसे उठा के बोर्डिंग स्कूल में डाल दिया ताकि वो अच्छी ज़िंदगी जिए। आप भी एक अच्छा काम कीजिए, सुपर thank का बटन दबा दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।